Kia EV6 electric car को भारतीय बाजार में जून 2022 को लॉन्च किया जाना है। कंपनी की यह देश में इलेक्ट्रिक कार होने वाली है। Kia EV6 electric car को कंपनी भारतीय बाजार में कंप्लीटली बिल्ट यूनिट के रूप में लाया जा सकता है। कंपनी इसे वर्तमान में कई देशों में बेच जा रही है और उसके मुकाबले भारतीय मॉडल में कोई बदलाव नहीं किया जाएगा। डॉट किया EV6 कंपनी की पहली इलेक्ट्रिक कार है और इसे विदेशी बाजारों में शानदार प्रतिक्रिया मिल रही है। ऐसे में भारतीय बाजार में इलेक्ट्रिक कारों के बढ़ते ट्रेंड को देखते हुए किया मोटर्स इस सेगमेंट में प्रवेश करने की योजना बना रही है और अब देखना होगा कंपनी इस कार में भारतीय बाजार के हिसाब से क्या बदलाव करती है और इसके किस वेरिएंट को लाया जाता है। किया EV6 को भारत में सीबीयू के तहत लाया जाएगा। माना जा रहा है कि इसके डिजाइन, फीचर्स, प्लेटफॉर्म व इलेक्ट्रिक पावरट्रेन के बारे में कोई बदलाव नहीं किया जाएगा। यह इलेक्ट्रिक कार कंपनी की ओपोजिट्स यूनाइटेड डिजाइन फिलोसफी पर आधारित है, जो इस इलेक्ट्रिक कार को आकर्षक व स्पोर्टी लुक देती है। हाल ही में कंपनी ने इस कार का भारत में ट्रेडमार्क कराया है। इसमें Kia EV6 light, Kia EV6 water, Kia EV6 earth और किया EV6 एयर शामिल है। अनुमान है कि यह इलेक्ट्रिक कार के वेरिएंट हो सकते हैं। यह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर तीन ग्रेड लाइट, वाइन और ग्लाइन में बेची जा रही है, लेकिन भारतीय बाजार में इन्हें नए नाम से लाया जा सकता है। डॉट इसके इंटीरियर में बारह डॉट तीन इंच का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, आठ व ए पावर एडजस्टेबल ड्राइवर सीट, बारह डॉट तीन inch infotainment unit, wireless phone charger, connected car तकनीक, दो स्पोक वाले steering wheel, heads up display, advance driver assistance system safety features दिए जा सकते हैं। इसके अलावा इसमें उन्नीस इंच के बड़े अलॉय व्हील्स भी देखने को मिल सकते हैं। हालांकि इस बात की पुष्टि नहीं हो पाई कि भारत में कौन सी पावरट्रेन लाई जाएगी। इसे अंतर्राष्ट्रीय बाजार में दो पावरट्रेन के विकल्प में उपलब्ध कराया गया है। किया EV6 के एंट्री लेवल ट्रिम में अट्ठावन के डब्ल्यू एच की बैटरी मिलती है, जिसमें रियर माउंटेड मोटर इस्तेमाल की जाती है। यह इलेक्ट्रिक मोटर एक सौ सड़सठ बी एच पी की पावर और तीन सौ उनचास न्यूटन मीटर का टॉर्क प्रदान करती है।